एक number given है 1500, आपको यह find करना है कि इसके total कितने factors होंगे, तो सबसे पहले हम इसका prime factorization करते हैं, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, और 15 को 3 into 5, और 100 को 2 square into, अब total number of factors के लिए power में एक एक add करिए हो जाएगा 3 into 2 into 4, अब even factors के लिए, जो even prime number है, उसकी power तो as it is रखिए, और जो odd हैं, उनमें एक एक add करिए, तो यह हो गया 4, and that will be 16, odd factors के लिए simply odd prime numbers देखिए, तो उसमें एक एक add करिए, हो जाएगा 2 into 4, और कितने prime factors होंगे, उसके लिए simply powers को add कर दीजे, 2 plus 1 plus 3, that will be 6, अब perfect square factor means power 2 होनी चाहिए, तो यह हो जाएगा 2 square raise to the power 1, और यह हो जाएगा, यहाँ पर 3 है, तो यह तो हटा दीजे, यह हो जाएगा 5 square raise to the power 1, remainder कुछ भी आए, उससे मतलब नहीं है, आप जो power है उसमें 1, 1 add कर दीजे, and that will be perfect cube के लिए power 3 होनी चाहिए, तो यहाँ पर 2 है, यहाँ पर 1 है, इन दोनों को अटा दीजे, यह हो गया 5 cube, और raise to the power 1, ठीक है, अब इस वाली power में 1 add कर दीजे, that will be 2,